दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है आपका EXAMCLIX के ऑनलाइन पोर्टल में। उम्मीद है आप सभी लोग अच्छे होंगे और अपने एग्जाम्स की तैयारी भी अच्छे से कर रहे होंगे। तो जैसा कि आपको पता है कि रेलवे डिक्लेयर कर चुका है कि वह 15 दिसंबर से एग्जाम लेने वाला है, तो उसी एग्जाम की तैयारी के लिए मैं सामान्य अध्ययन के फाइनेस्ट 1000 एमसीक्यू की श्रृंखला आपके लिए लेकर आया हूं, जिसका ये पार्ट 4 है। अगर इससे पहले के 3 पार्ट्स अगर आपने नहीं देखे हैं तो आप चैनल पर जाकर उनको भी देख सकते हैं। इसमें मैंने 4 सब्जेक्ट को शामिल किया है जो आपका हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी और इकोनॉमी कवर करता है। इसमें मैंने साइंस के क्वेश्चंस को शामिल नहीं किया है क्योंकि साइंस के फाइनेस्ट क्वेश्चन की श्रृंखला मैं जल्दी ही आपके लिए अलग से लेकर आने वाला हूं। तो बिना ज़्यादा टाइम वेस्ट किए हम लोग इसको स्टार्ट करते हैं। आप बिल्कुल सीरियस होकर इसको देखिए और अगर आपने पहले से इसकी तैयारी कर रखी है तो आप इसको एज ए टेस्ट लीजिए कि इसमें कितने क्वेश्चंस आपके सही हो रहे हैं। तो पहला क्वेश्चन है हमारा, यानी कि क्वेश्चन नंबर 76, क्योंकि क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर 75 तक हम पहले के सेट्स में कर चुके हैं। तो क्वेश्चन नंबर 76 है हमारा, भारत की किस नदी को वृद्ध गंगा कहा जाता है? ऑप्शन है हमारे पास कृष्णा, गोदावरी, कावेरी या नर्मदा। तो इसका जो राइट आंसर है गोदावरी नदी को वृद्ध गंगा कहा जाता है और गोदावरी नदी को दक्षिण गंगा के नाम से भी जाना जाता है, जबकि एक कावेरी नदी है जो इसे दक्षिण भारत की गंगा के नाम से जाना जाता है। ये दोनों काफ़ी कंफ्यूजिंग है, इसलिए हम इसको एक साथ देख लेते हैं। ये जो गोदावरी है इसको दो नामों से जाना जाता है, एक तो दक्षिण गंगा और दूसरी वृद्ध गंगा, जबकि कावेरी को भी गंगा के नाम से जाना जाता है। ये दक्षिण भारत की गंगा है। इससे आपको समझ में आ रहा होगा कि दक्षिण की दो नदियों को गंगा के नाम से जाना जाता है। दोनों थोड़ी सी कंफ्यूजिंग है। जहाँ गोदावरी को दक्षिण गंगा के नाम से जाना जाता है, वहीं कावेरी को दक्षिण भारत की गंगा के नाम से जाना जाता है। इसको याद करना बहुत सिंपल है। देखिए, एक कावेरी वर्ड में का वर्ड आया है और ये दक्षिण भारत की गंगा में भी का वर्ड आया है। इससे आप मैच कर सकते हैं कि दक्षिण भारत की गंगा है वो कावेरी है, जबकि दक्षिण गंगा में कहीं भी का वर्ड नहीं आया है, ना ही गोदावरी में कहीं का वर्ड है। तो आप इसको ऐसे याद रख सकते हैं कि दक्षिण गंगा गोदावरी, दक्षिण भारत की गंगा मतलब कावेरी, और वृद्ध गंगा तो गोदावरी को कहा ही जाता है, ये तो आप समझ ही गए हैं। और देखिए कृष्णा नदी से क्या क्वेश्चन बनता है, तो इससे बहुत ही फेमस क्वेश्चन ये बनता है कि नागार्जुन सागर बांध है वो कृष्णा नदी पर है। और नर्मदा, ये नर्मदा भारत में सर्वाधिक सीधी बहने वाली नदी है। आप मैप उठाकर देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि जो नर्मदा नदी है वो एकदम सीधी बहती हुई गई है और अरब सागर में गिर गई है, जबकि बाकी सारी नदियां सीधी नहीं बहती हैं, उनके स्थान में काफ़ी आप देखेंगे टेढ़ा मेढ़ा होकर वो बहती जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, राज्यपाल द्वारा जारी अध्यादेश विधानसभा द्वारा कितने समय में पारित करना होता है? 8 सप्ताह, 10 सप्ताह, 12 सप्ताह या 6 सप्ताह? तो इसका राइट आंसर है 6 सप्ताह में पारित करना होता है विधानसभा द्वारा, तभी वो कानून बना रह सकता है, अन्यथा उसका प्रभाव 6 सप्ताह बाद खत्म हो जाता है। देखिए होता क्या है, जब विधानसभा का सत्र ना चल रहा हो और हमें कोई जरूरी कानून बनाना हो तो राज्यपाल अध्यादेश जारी करके एक कानून बना देता है। ये बिल्कुल राष्ट्रपति के अध्यादेश की तरह है।
यहाँ पर इसका जो प्रभाव है वो छह सप्ताह तक रहता है, जबकि राष्ट्रपति का जो अध्यादेश रहता है उसका प्रभाव रहता है छह महीने तक। उसको लोकसभा पारित करती है तब वो कानून बनता है, और इसको विधानसभा पारित करती है तब वो कानून बनता है। और विधानसभा चाहे तो उसको छह सप्ताह से पहले भी खत्म कर सकती है। अगर विधानसभा का सेशन लगा कुछ दिनों बाद अध्यादेश के जारी करने के, और विधानसभा ने पाया कि हमें ये वाला अध्यादेश अपने पास नहीं रखना है, तो छह सप्ताह से पहले भी वो इसको खत्म कर सकती है एक प्रस्ताव पारित करके। नेक्स्ट है हमारा, हर्षवर्धन को किसने पराजित किया था? प्रभाकर वर्धन, पुलकेशन द्वितीय, नरसिंह वर्मन या शशांक? तो उसका राइट आंसर है हर्षवर्धन को चालुक्य वंश के राजा पुलकेशन द्वितीय ने पराजित किया था। और भी देखते हैं हम लोग, ये जो प्रभाकर वर्धन है ना, ये तो हर्षवर्धन के पिता हैं, तो ये क्यों पराजित करेंगे हर्षवर्धन को? तो ये वाला ऑप्शन गलत है। ये वाला देखते हैं नरसिंह वर्मन, ये जो नरसिंह वर्मन है ना, इन्होंने पुलकेशन द्वितीय को पराजित किया था। और एक जो चीनी यात्री था जो हर्षवर्धन के दरबार में रहता था, उसका नाम था हुएनसांग। जब हर्षवर्धन को पुलकेशन द्वितीय ने पराजित कर दिया तो हुएनसांग को थोड़ा बहुत बुरा लगा होगा, क्योंकि हुएनसांग हर्षवर्धन के दरबार में रहता था। फिर बाद में पुलकेशन द्वितीय को नरसिंह वर्मन ने पराजित कर दिया, तो हुएनसांग इसके दरबार में भी आया था, नरसिंह वर्मन के दरबार में। ये दक्षिण के राजा हैं। हुएनसांग हर्षवर्धन के दरबार से उठकर नरसिंह वर्मन के दरबार में आया और उसने नरसिंह वर्मन की भी प्रशंसा की थी। और ये वाले जो शशांक हैं, ये शशांक गौड़ वंश के एक राजा हैं। नेक्स्ट है हमारा, गरीबी हटाने के लिए पहली बार किस योजना में जोर दिया गया था? पहली, दूसरी, चौथी या पांचवी? यहाँ पर पंचवर्षीय योजना की बात चल रही है कि पहली पंचवर्षीय योजना, दूसरी पंचवर्षीय योजना, चौथी पंचवर्षीय योजना या पांचवी पंचवर्षीय योजना। तो पंचवर्षीय योजनाओं से मुख्य रूप से दो ही टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, या तो उनका लक्ष्य पूछा जाता है या तो उनका मॉडल पूछा जाता है। तो यहाँ पर लक्ष्य की बात की जा रही है बेसिकली। तो हम थोड़ा सा ओवरव्यू सबके बारे में ले लेते हैं कि जो पहली पंचवर्षीय योजना है उसमें कृषि को प्राथमिकता देने का लक्ष्य रखा गया था, और दूसरी पंचवर्षीय योजना में उद्योगों को बढ़ावा देने की बात की गई थी। जबकि जो तीसरी पंचवर्षीय योजना थी, यहाँ पर लिखा नहीं है, तीसरी पंचवर्षीय योजना में कृषि और उद्योगों दोनों को बढ़ावा दिया गया था। और चौथी पंचवर्षीय योजना में आत्मनिर्भरता की प्राप्ति का लक्ष्य रखा गया था, यानी कि स्थिरता के साथ आर्थिक विकास का लक्ष्य रखा गया था। और जो पांचवी पंचवर्षीय योजना थी उसमें गरीबी उन्मूलन का लक्ष्य रखा गया था। उन्मूलन का मतलब होता है हटाना, तो बेसिकली गरीबी हटाने का नारा था इसी पांचवी पंचवर्षीय योजना में दिया गया था। नेक्स्ट है हमारा, अंग्रेजों द्वारा कलकत्ता में स्थापित दुर्ग का क्या नाम है? Fort Saint David, Fort Saint George, Fort William या फोर्ट विक्टोरिया? तो इसका राइट आंसर है कलकत्ता में उन्होंने फोर्ट विलियम बनाया था। और ये जो फोर्ट सेंट डेविड और फोर्ट सेंट जॉर्ज हैं, ये दोनों तमिलनाडु में पड़ते हैं।
और फोर्ट विक्टोरिया, इसका सही नाम फोर्ट विक्टोरिया ना होकर विक्टोरिया मेमोरियल या विक्टोरिया पैलेस है। ये इंग्लैंड की महारानी विक्टोरिया की याद में बनवाया गया था। ये भी आपका कलकत्ता में पड़ता है। लेकिन यहाँ पर किले की बात की जा रही है। किला मतलब दुर्ग, जो कंपनी शासन के काम में लाया जा सके। तो इसका राइट आंसर है फोर्ट विलियम। नेक्स्ट है हमारा, लोकसभा के अध्यक्ष का चयन किसके द्वारा किया जाता है? सीधे जनता द्वारा, लोकसभा के सभी सदस्य, संसद के सभी सदस्य, लोकसभा में बहुसंख्यक दल के सदस्यों द्वारा। तो इसका राइट आंसर जो है, लोकसभा के अध्यक्ष का चयन लोकसभा के सभी सदस्य मिलकर करते हैं, सीधे जनता नहीं करती। जनता चुनती है इन लोकसभा के सदस्यों को और लोकसभा के सभी सदस्य मिलकर चुनते हैं लोकसभा के अध्यक्ष को और उपाध्यक्ष को भी ये सभी चुनते हैं लोकसभा के सदस्य। ये वाला देखिए, संसद के सभी सदस्य, तो ये वाला ऑप्शन गलत होगा क्योंकि संसद का मतलब तो राज्यसभा भी हो गया ना इसमें, जबकि राज्यसभा तो यहाँ पर लोकसभा के अध्यक्ष को चुनने आएगी नहीं। और ये डी वाला ऑप्शन देखिए, लोकसभा में बहुसंख्यक दल के सदस्यों द्वारा, तो ये तो बिल्कुल नहीं होगा। अगर ऐसा होता तो बहुसंख्यक दल जिसकी सरकार है वो तो अपना ही आदमी बैठाएगी फिर लोकसभा में अध्यक्ष के रूप में, और फिर जो अध्यक्ष होगा वो एक तरीके से कठपुतली अध्यक्ष होगा। बहुसंख्यक दल यानी कि सत्ता में जो दल होगा वो जो कहेगा उसको वही करना पड़ेगा, और इस तरीके से तो फिर लोकसभा अध्यक्ष के पद की गरिमा ही खत्म हो जाएगी। तो ये वाला ऑप्शन भी गलत है। नेक्स्ट है हमारा, अंकलेश्वर और कलोल दो तेल क्षेत्र हैं, कहाँ पर हैं? महाराष्ट्र में, असम में, गुजरात में या राजस्थान में? तो इसका राइट आंसर है ये दोनों तेल क्षेत्र गुजरात में पड़ते हैं और इनसे जो तेल निकाला जाता है गुजरात की कोयली तेल शोधनशाला में इनका शोधन किया जाता है। इसके अलावा महाराष्ट्र में आपका बॉम्बे हाई तेल क्षेत्र पड़ता है और असम में, असम में डिगबोई पड़ता है, रुद्र सागर है, शिव सागर है। और राजस्थान में तो राजस्थान में कोई भी तेल क्षेत्र उपलब्ध नहीं है। नेक्स्ट है हमारा, पल्लवों की राजधानी का नाम था, क्या नाम था? कांची, वातापी, त्रिचनापल्ली या महाबलीपुरम? तो इसका राइट आंसर है पल्लवों की राजधानी कांची या कांचीपुरम, इसका फुल नेम है, यही थी। और ये जो वातापी है, ये वातापी के चालुक्य थे, आपने सुना होगा वातापी के चालुक्य या बादामी के चालुक्य, तो ये वातापी चालुक्यों की राजधानी थी। और ये त्रिचनापल्ली, ये मुख्य रूप से किसी की राजधानी तो नहीं थी, लेकिन यहाँ पर पल्लवों द्वारा बहुत ही फेमस श्री रंगनाथ स्वामी का मंदिर बनवाया गया है, जहाँ पर बहुत से पर्यटक देश विदेश से घूमने आते हैं आज भी। और ये वाला है जो महाबलीपुरम, इसको मम्मालपुरम के नाम से भी जाना जाता है। यहाँ पर महाबलीपुरम के मंदिर बने हुए हैं और इन मंदिरों को यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट में भी शामिल कर लिया गया है। नेक्स्ट है हमारा, निम्न में से किस विधेयक को केवल लोकसभा से ही प्रारंभ किया जा सकता है? सामान्य विधेयक, निजी सदस्य का विधेयक, वित्त विधेयक या संविधान संशोधन विधेयक?
तो इसका राइट आंसर है लोकसभा से वित्त विधेयक प्रारंभ किया जा सकता है। ये एक ऐसा विधेयक होता है कि लोकसभा का अध्यक्ष तय करता है कि कौन सा विधेयक वित्त विधेयक है और कौन सा विधेयक वित्त विधेयक नहीं है। तो इसको केवल लोकसभा में प्रारंभ किया जाता है और इसको लोकसभा में पेश करने से पहले राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति लेनी पड़ती है। इसके अलावा देखते हैं सामान्य विधेयक। तो जितने भी तरीके के बिल होते हैं वो सभी सामान्य विधेयक होते हैं, जिसमें किसी जरूरी नियम कानून को बनाना हो, जैसे कि किसी क्षेत्र में पानी की समस्या है या कोई एजुकेशन पॉलिसी से रिलेटेड कोई हमें बिल लाना है, तो वो सारे बिल होते हैं सामान्य विधेयक के अंतर्गत आते हैं। और ये वाला देखते हैं निजी सदस्य का विधेयक, ये क्या होता है? तो आप समझ लीजिए कि ऐसी पार्टी का कोई सदस्य विधेयक पेश करे जिसकी पार्टी उस समय सत्ता में नहीं है। मतलब कहने का क्या है, मान लीजिए कोई पार्टी है बीजेपी और अगर वो सत्ता में है और उसका कोई मंत्री कोई विधेयक लाता है तो वो कहलाता है सरकारी सदस्य का विधेयक। इसके अलावा संसद के जितने भी सदस्य होते हैं जिनकी पार्टी की सरकार नहीं है, वो सारे लोग विधेयक पेश करें तो वो कहलाता है निजी सदस्य का विधेयक। और ये वाला जो है संविधान संशोधन विधेयक, ये तो आप जानते ही हैं, ये संविधान में संशोधन करने के लिए पेश किया जाता है। नेक्स्ट है हमारा केरल की मौन घाटी, भारत में एकमात्र सदाबहार वन है, में इमारती लकड़ी के पेड़ हैं, पिकनिक के लिए अच्छा स्थान है, में पादपों तथा प्राणियों की दुर्लभ प्रजातियां हैं। तो ये सी वाला ऑप्शन तो वैसे ही गलत हो जाता है क्योंकि इस तरीके के क्वेश्चन का आंसर एग्जाम में जनरली नहीं होता है। इसका जो राइट आंसर है, इसमें पादपों और प्राणियों की दुर्लभ प्रजातियां पाई जाती हैं। यहाँ पर शेरपुच्छ नाम का एक बंदर पाया जाता है जो बहुत ही दुर्लभ है, जिसकी संख्या लगातार घट रही है। और जो आपका केरल की मौन घाटी है या साइलेंट वैली कहते हैं जिसको, उसे राष्ट्रीय पार्क भी घोषित कर दिया गया है 1985 में। तो ये वाला चौथा वाला हमारा राइट आंसर है। इसके अलावा भारत में एकमात्र सदाबहार वन है, तो एकमात्र नहीं है, इसके अलावा भी भारत में सदाबहार वन पाए जाते हैं। इसमें महंगी इमारती लकड़ी के पेड़ हैं, तो ये वाला ऑप्शन गलत है। इमारती लकड़ी के पेड़ तो आपके हिमालयी क्षेत्रों में पाए जाते हैं, जिसमें आपका टीक है, सागौन है, देवदार है, ये सब जो महंगी इमारती लकड़ी के पेड़ होते हैं वो हिमालयी क्षेत्रों में ज़्यादा पाए जाते हैं। नेक्स्ट है हमारा, भारत से ब्रिटेन की ओर संपत्ति के अपवहन का सिद्धांत किसने दिया था? गोपाल कृष्ण गोखले, दादा भाई नौरोजी, सुरेंद्र नाथ बनर्जी या लाला लाजपत राय। तो इसका राइट आंसर है दादा भाई नौरोजी ने दिया था। ये संपत्ति का अपवहन होता क्या है? इसका मतलब है संपत्ति का भारत से ब्रिटेन की ओर जाना, मतलब अंग्रेज सारी भारत की संपत्ति लूट लूट के इंग्लैंड भेज रहे हैं। इस सिद्धांत को, इस बात को सबसे पहले किसने बताया था? दादा भाई नौरोजी ने बताया था। और ये दादा भाई नौरोजी हैं, ये ब्रिटिश संसद के पहले भारतीय सदस्य हैं। इन्होंने ब्रिटेन जाकर हाउस ऑफ कॉमन्स की सीट पर चुनाव लड़ा और ये जीते भी थे। इस तरीके से ये ब्रिटिश संसद के पहले भारतीय सदस्य बने थे। और ये वाला है जो गोपाल कृष्ण गोखले, इन्होंने सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना की थी 1905 में, और इनको महाराष्ट्र का सुकरात भी कहा जाता है गोपाल कृष्ण गोखले को।
सुरेंद्र नाथ बनर्जी ऐसे पहले भारतीय हैं जिन्होंने आईएएस की परीक्षा उत्तीर्ण की थी। और लाला लाजपत राय को तो आप जानते ही हैं, पंजाब केसरी के नाम से बहुत फेमस हैं। इन्होंने अनहैप्पी इंडिया नाम की एक बुक भी लिखी थी। नेक्स्ट है हमारा, भारत में प्रच्छन्न बेरोजगारी सामान्यतः दिखाई देती है। कहाँ दिखाई देती है? कृषि के क्षेत्र में, फैक्ट्री के क्षेत्र में, सेवा क्षेत्र में या इन सभी क्षेत्रों में? तो सबसे पहले समझ लीजिए कि प्रच्छन्न बेरोजगारी होती क्या है। तो प्रच्छन्न बेरोजगारी का मतलब होता है छिपी हुई बेरोजगारी। अब ये छिपी हुई बेरोजगारी क्या है, इसको अच्छे से एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं हम लोग। जैसे कि मान लीजिए किसी स्कूल में पंद्रह बच्चे हैं मात्र, और उन पंद्रह बच्चों को पढ़ाने के लिए प्रशासन ने दस टीचरों की नियुक्ति कर दी। तो आप बताइए, क्या वहाँ पर दस टीचर्स की ज़रूरत थी पंद्रह बच्चों को पढ़ाने के लिए? बाकी नौ टीचर्स तो वहाँ पर छिपी हुई बेरोजगारी के शिकार हैं, जबकि एक टीचर चाहता तो इन पंद्रह बच्चों के लिए पर्याप्त था, उनको आराम से पढ़ा सकता था। तो आप समझ गए होंगे प्रच्छन्न बेरोजगारी का मतलब क्या है। वो दिखेंगे तो आपको एम्प्लॉयड, लेकिन वो सच में कोई काम नहीं कर रहे होंगे। तो इस तरीके की बेरोजगारी जो होती है वो प्रच्छन्न बेरोजगारी होती है। अब देखते हैं प्रच्छन्न बेरोजगारी कहाँ हो सकती है। फैक्ट्री क्षेत्र में तो फैक्ट्री क्षेत्र में तो बिल्कुल नहीं हो सकती, क्योंकि फैक्ट्री में जैसे ही काम की कमी होती है वहाँ के जितने भी एम्प्लॉयज़ होते हैं उनको बाहर का रास्ता दिखा दिया जाता है। और जो सर्विस सेक्टर है इसमें भी छुपी हुई बेरोजगारी नहीं हो सकती, क्योंकि जितने भी जो आपके आईटी सेक्टर हैं, ऑफिस हैं, उनमें भी काम की कमी होने पर बाहर का रास्ता दिखा दिया जाता है। तो इसलिए तो लोग प्राइवेट जॉब की बजाय गवर्नमेंट जॉब को प्रेफर करते हैं, क्योंकि गवर्नमेंट जॉब में कम से कम जॉब की सिक्योरिटी तो होती है कि काम हो चाहे ना हो, हमारी नौकरी तो नहीं जाएगी। तो ये दोनों ऑप्शन तो गलत हो जाते हैं। फैक्ट्री क्षेत्र में और सेवा क्षेत्र में तो छुपी हुई बेरोजगारी रह नहीं सकती। राइट आंसर है हमारा कृषि के क्षेत्र में छुपी हुई बेरोजगारी होती है, क्योंकि जमीन का टुकड़ा कितना भी छोटा क्यों ना हो, पूरे परिवार के जो आठ से दस सदस्य होते हैं उसी को करने में लगे रहते हैं अगर उनके पास दूसरा कोई रोजगार नहीं है तो। जबकि जो जमीन पर खेती का काम है वो चाहे तो दो लोग मिलकर कर सकते हैं। अगर उनके घर में ट्रैक्टर है तो एक अकेला व्यक्ति भी जमीन का पूरा काम कर सकता है, जबकि ऐसा होता नहीं है। भारत में जो पूरा परिवार होता है वो जमीन के छोटे से टुकड़े पर खेती के काम में लगा रहता है और प्रच्छन्न बेरोजगारी का शिकार रहता है। नेक्स्ट है हमारा, बलतोड़ा हिमनद कहाँ स्थित है? काराकोरम पर्वतमाला में, पामीर पठार में, शिवालिक में या एल्प्स में? तो इसका राइट आंसर है बलतोड़ा जो हिमनद है वो काराकोरम पर्वत श्रेणी में है। ये काराकोरम पर्वत श्रेणी है जो हिमालय की ऊंची पर्वत श्रेणियों में से एक है। यहीं पर आपका बलतोड़ा है, बियाफो है, हिस्पार है, सियाचिन ग्लेशियर सारे यहीं पड़ते हैं। ग्लेशियर को ही हिंदी में हिमनद कहा जाता है और ग्लेशियर से ही आपकी जो मुख्य मुख्य नदियां होती हैं उससे निकलती हैं। ग्लेशियर्स में जो आपका पीने योग्य पानी का अधिकांश हिस्सा है वो ग्लेशियर्स में ही जमा हुआ है इस समय।
इसके अलावा पामीर पठार, ये पामीर का जो पठार है वो भारत के उत्तर में है, यानी कि ये तजाकिस्तान में पड़ता है। इसको दुनिया की छत भी कहा जाता है। जो पठार होते हैं वो पर्वतों से तो कम ऊंचे होते हैं, लेकिन मैदान से ज़्यादा ऊंचे होते हैं। मतलब पर्वत और मैदान के बीच की चीज़ को पठार कहते हैं और पामीर के पठार को दुनिया की छत कहा जाता है। कहीं कहीं आपको ये पामीर की गांठ लिखा हुआ मिलेगा। नेक्स्ट है हमारा शिवालिक में। तो शिवालिक तो हिमालय की सबसे निचली पर्वत श्रृंखला है। इसमें आपका कुल्लू मनाली की घाटियां पाई जाती हैं, जो कोटली दून, पाटली दून, देहरादून नाम की जगह हैं, जितने भी दून नाम की जगह हैं वो सब इस शिवालिक में ही पाई जाती हैं। और ये वाला है जो एल्प्स, ये यूरोप का एक पर्वत है, तो इसका राइट आंसर है काराकोरम में पड़ता है बलतोड़ा हिमनद। नेक्स्ट है हमारा भारत में प्रथम आम चुनाव किस वर्ष किए गए थे? आम चुनाव का मतलब है लोकसभा का चुनाव, यानी कि प्रधानमंत्री का चुनाव। ऑप्शन है हमारे पास उन्नीस सौ सैंतालीस अड़तालीस में, अड़तालीस उनचास में, पचास इक्यावन में या बावन तिरपन में। तो इसका राइट आंसर है उन्नीस सौ बावन में किए गए थे। नेक्स्ट है हमारा सांप्रदायिक निर्वाचन क्षेत्रों की पद्धति की शुरुआत भारत में किसके द्वारा हुई? अठारह सौ बानवे का भारत काउंसिल अधिनियम, उन्नीस सौ नौ का मार्ले मिंटो सुधार, उन्नीस सौ उन्नीस का मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार, उन्नीस सौ पैंतीस का भारत शासन अधिनियम। तो इसका जो राइट आंसर है सांप्रदायिक निर्वाचन क्षेत्रों की शुरुआत उन्नीस सौ नौ में मार्ले मिंटो सुधार के लागू हो जाने से हुई। अब इस सांप्रदायिक निर्वाचन क्षेत्र होता क्या है, इसको समझते हैं। सांप्रदायिक का मतलब होता है संप्रदाय के आधार पर, मतलब कि आपके धर्म के आधार पर। आपके धर्म के आधार पर बूथ बनाए जाएंगे कि ये वाला जो बूथ है इसमें केवल मुस्लिम लोग वोट डालेंगे और मुस्लिम कैंडिडेट को ही चुनेंगे। जो सिख लोग हैं उनका निर्वाचन अलग होगा और वो केवल सिख कैंडिडेट को ही चुनेंगे। हिंदू लोग हिंदू कैंडिडेट को ही चुनेंगे। तो इस तरीके का जो चुनाव है वो कहलाता है सांप्रदायिक निर्वाचन क्षेत्र, यानी कि सांप्रदायिक चुनाव प्रणाली। और इसके अलावा देखते हैं उन्नीस सौ नौ का जो मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार था उसने भी इस प्रणाली को जारी रखा, लेकिन इसमें एक नई चीज़ और हुई चुनाव को लेकर कि इसमें महिलाओं को भी मत देने का अधिकार मिला था भारत में। तो आप इससे एक क्वेश्चन ये भी याद रख सकते हैं कि भारत में महिलाओं को मत देने का अधिकार उन्नीस सौ उन्नीस में ही मिल गया था। इसके अलावा जो उन्नीस सौ पैंतीस का भारत शासन अधिनियम है, ये तो आप जानते ही हैं, बहुत फेमस है। इसी अधिनियम के लगभग सत्तर परसेंट भाग को हमारे संविधान में सीधे सीधे रख लिया गया है। और ये वाला जो है अठारह सौ बानवे का भारतीय काउंसिल अधिनियम, इसके तहत एक चीज़ हुई थी कि हमारे यहाँ विधान परिषदों का गठन किया गया था और जो उसके भारतीय सदस्य थे उनको बजट पर प्रश्न पूछने और बहस करने का भी अधिकार मिला था। इसके अलावा जो ब्रिटिश की आर्थिक नीतियां हैं उनकी आलोचना करने का अधिकार भी हम लोग को मिला था अठारह सौ बानवे के भारतीय काउंसिल अधिनियम के तहत। नेक्स्ट है हमारा भारत में सबसे पहले निर्मित सिनेगॉग किस राज्य में स्थित है? महाराष्ट्र में, वेस्ट बंगाल में, तमिलनाडु में या केरल में? तो सबसे पहले ये समझते हैं सिनेगॉग होता क्या है। सिनेगॉग होता है बेसिकली जो यहूदी होते हैं उनका पूजा स्थल। जैसे कि हिंदू धर्म वालों के लिए मंदिर होता है, मुस्लिम धर्म वालों के लिए मस्जिद होता है पूजा गृह, सिख लोगों का गुरुद्वारा होता है, ईसाइयों की चर्च होती है। सेम उसी टाइप से जो यहूदी लोग होते हैं उनका पूजा स्थल सिनेगॉग कहा जाता है। तो वैसे तो इन सभी जगह पर सिनेगॉग स्थित हैं, लेकिन जो सबसे पुराना सिनेगॉग है पंद्रह सौ सड़सठ में बना था केरल के कोच्चि में। तो यही है सबसे पहले निर्मित सिनेगॉग। नेक्स्ट है हमारा भारत का प्रथम चुनाव आयुक्त कौन था? G B Mavalankar, T Swaminathan, K B K Sundaram या सुकुमार सेन। तो इसका राइट आंसर है पहले चुनाव आयुक्त थे सुकुमार सेन। और जी बी मावलंकर, इसको तो आप देख ही चुके हैं, ये लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष थे। और के बी के सुंदरम हैं, ये दूसरे चुनाव आयुक्त हैं। और टी स्वामीनाथन ये पांचवें चुनाव आयुक्त हैं। तो आप कम से कम हर पोस्ट के दो दो व्यक्तियों को तो याद कर ही लीजिए, जिससे अगर किसी खास पोस्ट के दूसरे व्यक्ति के बारे में भी पूछा जाए तो आप बता सकें। तो ये दूसरे चुनाव आयुक्त हैं के बी के सुंदरम। नेक्स्ट है हमारा रुपया नामक सिक्का पहली बार किसने जारी किया? अलाउद्दीन खिलजी ने, मोहम्मद बिन तुगलक ने, शेरशाह सूरी ने या अकबर ने? तो इसका राइट आंसर है जो रुपया चलाया था वो शेरशाह सूरी ने चलाया था। और अकबर ने कौन से सिक्के चलाए थे? तो अकबर ने दो नए सिक्के चलाए थे। कौन कौन से चलाए थे? पहला तो चलाया था दाम और दूसरा चलाया था इलाही। जो दाम था वो तांबे का सिक्का था और इलाही जो सिक्का था वो सोने का सिक्का था। और मोहम्मद बिन तुगलक ने, इन्होंने मोहम्मद बिन तुगलक ने सांकेतिक मुद्रा चलाई थी। सांकेतिक मुद्रा क्या होती है? मतलब टोकन मनी। जैसे कि मान लीजिए हमने कागज के दो टुकड़े लिए, एक टुकड़े पे लिख दिया दस रुपए और एक टुकड़े पे लिख दिया दो हजार रुपए। तो टुकड़े तो दोनों कागज के सेम हैं, उनकी लागत तो दस रुपए या दो हजार रुपए के बराबर नहीं है, लेकिन उस पर दो हजार रुपए लिख देने से अब उस कागज के टुकड़े की जो वैल्यू है वो दो हजार रुपए हो गई है। हमने उस कागज के टुकड़े पे मात्र एक संकेत लिखा है और उस संकेत के रूप में दो हजार रुपए लिखने से और आरबीआई की मुहर लगाने से अब सच में वो कागज का टुकड़ा दो हजार रुपए में हो गया। अब बाजार जाइए, अब उस कागज के टुकड़े को दीजिए और जिस भी वस्तु या सेवा का मूल्य दो हजार रुपए है वो आपको मिल जाएगी। जबकि इससे पहले जो सोने या चांदी के सिक्के चलते थे उन सोने या चांदी के सिक्कों का मूल्य सच में उतना होता था। मान लीजिए आपको एक ऊँट खरीदना है तो ऊँट जो आता है वो दस सोने के सिक्कों के बराबर आता है। तो दस सोने के सिक्कों की जो वैल्यू थी वो सच में एक ऊँट के बराबर थी। लेकिन मोहम्मद बिन तुगलक ने क्या किया, इन्होंने एक तांबे का सिक्का लिया और उस पर लिख दिया तांबे के सिक्के पर दस सोने के सिक्के, जबकि वो सिक्का तांबे का ही है। अब आप ऊँट खरीदने जाइए और वो तांबे का सिक्का दीजिए जिस पर लिखा हुआ है दस सोने के सिक्के और उस पर नीचे लिखा है मोहम्मद बिन तुगलक, तो आप वो वाला ऊँट खरीद सकते हैं। तो ये जो तांबे की मुद्रा है वो क्या है? वो सांकेतिक मुद्रा है। ये सांकेतिक मुद्रा चलाने से मोहम्मद बिन तुगलक को काफ़ी नुकसान भी हुआ था। क्या नुकसान हुआ था?
जब इन्होंने सांकेतिक मुद्रा चलाई तांबे की, तो उस समय जो लोगों के बर्तन थे वो तांबे के थे, तो सारे लोगों ने नकली सिक्के बनाना चालू कर दिए। काम धाम करना सब छोड़ दिया। जब भी उन्हें पैसे की ज़रूरत होती थी तुरंत एक बर्तन उठाया और छनी हथौड़ा उठा के उस बर्तन के छोटे छोटे सिक्के बना डाले और लेके निकल गए बाजार में। कोई भी खरीदारी की, आराम से बैठे, काम धाम कुछ किया नहीं। तो इस तरीके जो मोहम्मद बिन तुगलक की अर्थव्यवस्था थी वो पूरे तरीके से चौपट हो गई थी। बाजार में नकली मुद्रा की भरमार हो गई थी। और ये वाला देखते हैं अलाउद्दीन खिलजी, इन्होंने कोई नया सिक्का तो नहीं चलाया, इल्तुतमिश के ज़माने से चलते हुए टका और जीतल को ही जारी रखा। और इनके समय में एक और सिक्का चलता था, दीनार नाम का एक सिक्का। आपको पता होगा जो मलिक काफूर था वो एक हज़ार दीनार में खरीदा गया था, इसलिए मलिक काफूर को कभी-कभी एक हज़ार दीनारी के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट है हमारा संसार में स्वर्ण का सबसे बड़ा उत्पादक देश क्या है। तो यहाँ पर उत्पादक की बात चल रही है कि कौन सा देश सोने का ज़्यादा उत्पादन करता है, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, रूस या साउथ अफ्रीका। तो देखिए इस तरीके के जो क्वेश्चंस होते हैं उनका आंसर हमेशा हर साल बदलता रहता है। जैसे कि अभी देख लीजिए 2019 का डाटा क्या है हमारे पास। 2019 में चाइना है वो सबसे ऊपर है गोल्ड प्रोड्यूस करने में, उसके बाद रसिया, उसके बाद ऑस्ट्रेलिया। तो इस तरीके से हमारा जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा इसका रूस, क्योंकि चाइना तो इस ऑप्शन में है नहीं। उत्पादन के अलावा दूसरे संदर्भ में देखा जाए कि किस देश के पास कितना सोना है, तो इसमें सबसे पहले आता है, पहले स्थान पर वो है यूनाइटेड स्टेट, यानी कि संयुक्त राज्य अमेरिका में सबसे ज़्यादा सोना है। ये आपका अगस्त 2020 का डाटा है। और उसके बाद जर्मनी का नंबर आता है, फिर इटली का, फिर फ्रांस का, और उसके बाद नंबर आता है रसिया का, और उसके बाद नंबर आता है चाइना का। और हमारा जो इंडिया है वो इस लिस्ट में नौवें नंबर पे आता है। कहने वाले तो ये भी कहते हैं कि इंडिया के पास आज भी इतना सोना है कि आज भी वो सोने की चिड़िया है। कैसे है इतना सोना? लोग कहते हैं कि यहाँ की महिलाएं जितना सोना पहनती हैं, अगर वो सब इकट्ठा कर लिया जाए तो ये अमेरिका की सोना से भी ज़्यादा हो जाएगा। तो अब क्या फैक्ट सही है क्या नहीं, उससे हमें लेना देना नहीं है। ये वाला जो सोना है ये देश की सरकारों के पास जितना सोना है ये उतना बताया गया है, उसके हिसाब से जो हमारा इंडिया है वो नौवें स्थान पर है। नेक्स्ट है हमारा मुद्रास्फीति किस कारण से होती है? उत्पादन में वृद्धि, मुद्रा पूर्ति में वृद्धि, मुद्रा पूर्ति में वृद्धि तथा उत्पादन में ह्रास, उत्पादन में ह्रास। तो इसका जो राइट आंसर है वो है मुद्रा पूर्ति में वृद्धि और उत्पादन में ह्रास। इसको हम लोग एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। मान लीजिए कोई मोबाइल है रेडमी कंपनी का और उसकी कीमत है दस हज़ार रुपये, और यहाँ पर कुछ लोग हैं, लोगों के पास पैसा है, लोग आते हैं और इस मोबाइल की कीमत अदा करते हैं दस हज़ार रुपये और ये मोबाइल खरीद लेते हैं। फिर होता क्या है कि कंपनी क्या करती है, इस मोबाइल का प्रोडक्शन कम कर देती है, मतलब उत्पादन में ह्रास कर देती है।
जब ये मोबाइल कम नंबर में आएगा तो जाहिर सी बात है इस मोबाइल के रेट बढ़ेंगे। तो अब इस मोबाइल के रेट हो जाते हैं बारह हज़ार रुपये। जब बारह हज़ार रुपये हो जाते हैं तो पहले तो ये मोबाइल आ रहा था दस हज़ार रुपये में, मतलब पहले दस हज़ार रुपये जो काम कर रहे थे अब वही बारह हज़ार रुपये कर पा रहे हैं, मतलब मनी की वैल्यू तो घट गई। और दूसरी कंडीशन में क्या होता है, मुद्रा पूर्ति में वृद्धि कर दी जाए, मतलब लोगों के पास ज़्यादा ज़्यादा पैसा दिया जाए तो लोगों को ये फ़र्क नहीं पड़ेगा फिर कि मोबाइल बारह का है कि चौदह का है, क्योंकि लोगों के पास तो ज़्यादा ज़्यादा पैसा आ रहा है। तो कंपनी भी इसका फ़ायदा उठाकर इस मोबाइल की कीमत चौदह हज़ार रुपये कर देगी। फिर से क्या होगा कि जो बारह हज़ार रुपये काम कर रहे थे अब वही काम चौदह हज़ार रुपये कर पा रहे हैं, तो फिर से ये मुद्रा की जो वैल्यू है वो घट जाएगी। और इस तरीके से मुद्रा की वैल्यू का घटना होता है वो कहलाता है मुद्रा स्फीति, यानी कि इन्फ्लेशन। I hope आपको समझ में आया होगा। नहीं समझ में आया हो तो कोई बात नहीं, कोशिश तो वैसे मैंने की थी सिंपल सी, फिर भी मैं इस कॉन्सेप्ट को आने वाले क्वेश्चंस में आपको समझाने की कोशिश करूंगा पूरी तरीके से। तो इसका जो अभी राइट आंसर है वो है मुद्रा पूर्ति में वृद्धि तथा उत्पादन में ह्रास। नेक्स्ट है हमारा, ब्रिटिश सरकार ने भारत पर सीधे शासन करना कब आरंभ किया था? पानीपत के युद्ध के बाद, प्लासी के युद्ध के बाद, मैसूर की लड़ाई के बाद या सिपाहियों की गदर के बाद? तो इसका राइट आंसर है सिपाहियों की गदर के बाद ब्रिटिश सरकार ने सीधा भारत पर शासन करना प्रारंभ कर दिया था और कंपनी के शासन को खत्म कर दिया था। सिपाहियों की गदर का मतलब है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति वाला। और भी देखते हैं पानीपत के युद्ध के बाद, तो यहाँ पर ये वाला क्लियर नहीं है कि कौन सा पानीपत का युद्ध है। अगर ये ब्रिटिशर से जुड़ा है तो जाहिर सी बात है कि ये वाला पानीपत के तीसरे युद्ध की बात चल रही है। तो जो पानीपत का युद्ध था तीसरा, वो तो हुआ था मराठों और अफगान के बीच में, लेकिन इससे अंग्रेजों को भी फायदा हुआ था क्योंकि यहाँ मराठों की शक्ति खत्म हो चुकी थी, तो अंग्रेजों ने धीरे धीरे भारत पर अपना शिकंजा कसना चालू कर दिया था। और प्लासी का युद्ध ये सत्रह सौ सत्तावन में हुआ था बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला के बीच। तो इस युद्ध के बाद ब्रिटिश सरकार ने तो भारत पर सीधा शासन प्रारंभ नहीं किया था, लेकिन जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी थी वो शासन में हिस्सेदारी लेने लगी थी। युद्ध के बाद जो संधि करती थी, संधि के बाद कुछ क्षेत्र अपने नाम करवा लेती थी और उस क्षेत्रों से जो भी कर वसूलने का था सिस्टम वो अपने पास रिजर्व कर लेती थी। तो प्लासी के युद्ध के बाद काफ़ी निर्णायक युद्ध था ये प्लासी का युद्ध। तो उस समय ब्रिटिश सरकार ने नहीं बल्कि जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी थी उसने अपने पैर फैलाने चालू कर दिए थे। और ये वाला है मैसूर की लड़ाई के बाद, तो मैसूर की चार लड़ाइयाँ हुई, आंग्ल मैसूर युद्ध चार हुए। जो चौथा आंग्ल मैसूर युद्ध है अंतिम वाला, वो सत्रह सौ निन्यानवे में ख़त्म हुआ था।
तो इस वाले ऑप्शन का संबंध हमारे क्वेश्चन से नहीं है। नेक्स्ट है हमारा, उच्चतम न्यायालय के न्यायिक पुनरीक्षण कार्य का क्या अर्थ है? क्या अर्थ है? स्वयं अपने निर्णय का पुनरीक्षण, देश में न्यायपालिका के कामकाज का पुनरीक्षण, कानूनों की संवैधानिक वैधता का परीक्षण, संविधान का आवधिक परीक्षण। तो इसका जो राइट आंसर है, स्वयं अपने निर्णय का पुनरीक्षण। इसका क्या मतलब है? मान लीजिए सुप्रीम कोर्ट ने कोई निर्णय दे दिया और निर्णय के बाद कुछ दिनों में ऐसा कोई सबूत पेश हो गया जो कि साफ साफ बता रहा है कि निर्णय गलत दिया गया था, तो सुप्रीम कोर्ट के पास ऐसी पावर है कि वह अपने पुराने दिए गए निर्णय को पलट सकती है। इसको कहते हैं न्यायिक पुनरीक्षण की शक्ति। और ये जो न्यायिक पुनरीक्षण की शक्ति है ये अमेरिका के संविधान से ली गई है। न्यायिक पुनरीक्षण का ही मतलब होता है न्यायिक पुनर्विलोकन। नेक्स्ट है हमारा, निम्नलिखित में से गर्म मसालों का मुख्य उत्पादक कौन है? दक्कन ट्रैप, मालाबार ट्रैप, कोरोमंडल तट या सुंदरबन डेल्टा। तो गर्म मसालों का जो उत्पादक है वो है मालाबार तट, यानी कि केरल वाला इलाका। जो वास्को ड गामा था वो भी मालाबार तट के कालीकट में उतरा था और वो यहाँ के गर्म मसालों से इलायची, लौंग, मिर्च, इससे इतना प्रभावित हुआ था कि जब उसने इससे बना हुआ मांस खाया तो बस उंगलियां चाटता रह गया था। और उसने यहाँ के मसालों का यूरोप में व्यापार करके भारी मुनाफा भी कमाया था। तो आज भी मालाबार तट का जो केरल वाला हिस्सा है वो गर्म मसालों के उत्पादन का मुख्य स्रोत है। और ये वाला जो दक्कन ट्रैप है वो बिंद के नीचे जो महाराष्ट्र कर्नाटक वाला एरिया है वो वाला दक्कन ट्रैप कहलाता है। और कोरोमंडल तट, ये तो आप जानते ही हैं, तमिलनाडु आंध्र प्रदेश के जो पूर्वी तट है वो कोरोमंडल तट के नाम से जाना जाते हैं। और सुंदरबन डेल्टा, ये गंगा और ब्रह्मपुत्र द्वारा वेस्ट बंगाल में बनाया गया एक डेल्टा है, सुंदरबन डेल्टा। नेक्स्ट है हमारा, भारत का नेपोलियन किसे कहा गया है? चंद्रगुप्त को, समुद्रगुप्त को, स्कंदगुप्त को या हर्ष को? तो इसका राइट आंसर है भारत का नेपोलियन कहा जाता है समुद्रगुप्त को। और ये जो चंद्रगुप्त हैं, लगता है यहाँ पर चंद्रगुप्त प्रथम की बात की गई है, क्योंकि केवल चंद्रगुप्त तो चंद्रगुप्त मौर्य का भी नाम था, और जो चंद्रगुप्त प्रथम है वो गुप्त वंश के एक राजा थे। और जो स्कंदगुप्त हैं वो गुप्त वंश के अंतिम प्रतापी शासक हैं। इसी के समय में हूणों का आक्रमण हुआ था और स्कंदगुप्त को ही विक्रमादित्य के नाम से भी जाना जाता है। और हर्ष हैं, इनको शिलादित्य के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट है हमारा, संविधान में किस पर महाभियोग चलाने का कोई प्रावधान नहीं है? भारत का मुख्य न्यायाधीश, किसी उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश, राज्यपाल या उपराष्ट्रपति। तो आप समझ गए होंगे इसका राइट आंसर है राज्यपाल के ऊपर किसी प्रकार का अभियोग चलाने का कोई प्रावधान संविधान में नहीं दिया गया है, क्योंकि यह जो होता है वो राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद ग्रहण करता है। प्रसाद पर्यंत का मतलब है राष्ट्रपति जब तक चाहे राज्यपाल अपने पद पर रहेगा और जिस दिन वो चाहे ले कि इसको हटाना है वो तुरंत इसको हटा देता है।
और भारत का मुख्य न्यायाधीश, इसको भी हटाने की प्रोसेस है। इसके लिए लोकसभा या राज्यसभा कहीं भी प्रस्ताव लाया जा सकता है। बाद में उस प्रस्ताव की जांच होती है। जांच होने के बाद दोनों सदनों में वोटिंग होती है और दोनों सदनों में अगर वोटिंग पॉजिटिव हो जाती है तो भारत के मुख्य न्यायाधीश को हटना पड़ता है। फिर सेम यही प्रोसेस किसी उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की है। इसके अलावा जो उपराष्ट्रपति है उसमें एक चीज़ स्पेशल है उसके महाभियोग में, मतलब उसके रिमूवल में, कि इसका जो प्रस्ताव होता है वो केवल राज्यसभा से प्रारंभ किया जा सकता है, लोकसभा से नहीं। राज्यसभा में अगर वो पारित हो जाता है तो उसमें लोकसभा के मामूली यानी कि सामान्य बहुमत से भी उपराष्ट्रपति को हटाया जा सकता है। राज्यसभा में क्यों प्रारंभ किया जाता है इसका? क्योंकि ये बेसिकली राज्यसभा का ही एक मेंबर होता है, क्योंकि जो भारत के उपराष्ट्रपति होते हैं वो राज्यसभा के पदेन सभापति होते हैं, इसलिए इसको हटाने का जो प्रस्ताव है वो केवल राज्यसभा में ही लाया जा सकता है। तो ये थे इस सेट के 25 क्वेश्चन। आई होप आपको काफ़ी अच्छे लगे होंगे और एक्सप्लेनेशन भी आपको समझ में आया होगा। तो वीडियो आपको कैसा लगा आप कमेंट सेक्शन में हमें बताइए। वीडियो अगर पसंद आया हो तो इसको लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और हम डेली एक सेट करते रहेंगे, तो इसके लिए आप चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आने वाली वीडियोज़ के नोटिफिकेशन भी आपको मिलते रहें। और आपको हमारे वीडियोज़ अच्छे लगते हैं, आप किसी तरीके से हमें सपोर्ट करना चाहते हैं, तो हमारे लिए सबसे बड़ा सपोर्ट यही होगा कि आप वीडियो को लाइक कर दीजिए और इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। अब हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।